Hello student, आज हम class eleventh M P board general English से लेसन वन ट्रू worship कविता का भावार्थ समझेंगे। ये रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी गई कविता है। Who needs your affection your love more किसको आपके प्रेम की, आपके स्नेह की ज़्यादा ज़रूरत है? The omnipotent, the omnipresent, the almighty God are fellow human beings. Omnipotent means होता है सर्वशक्तिमान। ओमनीप्रेजेंट मीन्स होता है सर्वव्यापी। आलमाइटी गॉड सर्वशक्तिमान ईश्वर। और फेलो ह्यूमन बींग्स मीन्स हमारे साथी मनुष्य। किनको प्रेम की ज़्यादा ज़रूरत है, ईश्वर को या हमारे साथी मनुष्यों को? Wouldn't worship be truer and sweeter when the worshipper has purified himself first? Truer means सच्ची, स्वीटर मीन्स मीठा। मतलब पुजारी को सर्वप्रथम पहले खुद शुद्ध हो, होना पड़ेगा, उसके बाद ही उसकी पूजा सच्ची और मीठी होगी। स्टूडेंट, इस पिक्चर में देखिए, इसमें एक मंदिर है, एक मस्जिद है, एक गुरुद्वारा है और एक चर्च है। और यहाँ पर कुछ जो ह्यूमन बींग्स हैं उनको दिखाया गया है। कुछ प, कुछ पद दलित भी हैं, उनको भी दिखाया गया है। अब हम आगे की पोयम का भावार्थ समझेंगे। Go not to the temple to put flowers upon the feet of God. कवि कह रहे हैं कि हमें ईश्वर के चरणों में पुष्प अर्पित करना नहीं चाहिए, उसके लिए मंदिर नहीं जाना चाहिए। Not go to the temple, मंदिर नहीं जाना चाहिए ईश्वर के चरणों में पुष्प अर्पित करने के लिए। First fill your house with the fragrance of love. सर्वप्रथम हमें अपने घर को प्रेम की खुशबू से भरना चाहिए। फ्रेगनेंस मीन्स होती है महक, खुशबू। प्रेम की महक से हमें अपने घर को भरना चाहिए। Go not to the temple to first candles before the altar of God. हमें मंदिर नहीं जाना चाहिए। अल्टर मीन्स होता है चर्च में जो पूजा करने वाली टेबल होती है, वेदी होती है, उसको कहते हैं। तो भगवान के सामने हमें, ईश्वर के सामने कैंडल जलाने की भी आवश्यकता नहीं है। First remove the darkness of sin from your heart. सर्वप्रथम हमें अपने हृदय से जो पाप का अंधकार है उसे मिटाना चाहिए, रिमूव करना चाहिए। Go not to the temple to bow your bow down your head in the prayer. हमें मंदिर नहीं जाना चाहिए to bow down your head, अपने सर को प्रार्थना में झुकाने के लिए, अपने सर को प्रार्थना में झुकाने के लिए हमें मंदिर नहीं जाना चाहिए। First learn to bow in humility before your fellow man. सर्वप्रथम हमें क्या करना चाहिए कि अपने सर को अपने जो साथी मनुष्य हैं, जो अपने आसपास जो मनुष्य हैं वो हमारे साथी मनुष्य हैं, उन उनके साथ विनम्रता का व्यवहार करना चाहिए। विनम्रता से उनके आगे झुकना चाहिए। Bow in humility. Next, go not to the temple to pray on bended knees. हमें मंदिर नहीं जाना चाहिए घुटनों के बल बैठकर प्रार्थना करने के लिए। घुटनों के बल प्रार्थना करने के लिए हमें मंदिर नहीं जाना चाहिए। First bend down to lift someone who is downtrodden. Downtrodden means पद दलित। First bend down to lift someone मतलब सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए, ऐसे लोग जो पद दलित हैं, गरीब हैं, उनको ऊपर उठाने के लिए, उनके स्तर से उन्हें ऊपर उठाने के लिए हमें झुकना चाहिए, बेंड डाउन। नेक्स्ट लाइन है, go not to the temple to ask for forgiveness for your sins. हमें अपने पापों की क्षमा मांगने के लिए मंदिर नहीं जाना चाहिए।
First, forgive from your heart those who have sinned against you. सर्वप्रथम हमें ऐसे लोगों को क्षमा करना चाहिए जिन्होंने तुम्हारे सामने पाप किए हों, सिन्ड अगेंस्ट you, जिन्होंने तुम्हारे सामने पाप किए हों, तो ऐसे लोगों को हमें सबसे पहले क्षमा कर देना चाहिए। First forgive from your heart, अपने हृदय से, अपने हृदय से उन्हें क्षमा कर देना चाहिए। तो इस कविता में रविंद्रनाथ टैगोर ने बताया है कि हमें मंदिर ना जाके ये सारे काम कर लेने चाहिए जो इस कविता में बताए गए हैं। भगवान के चरणों में फूल लगाने के लिए मंदिर ना जाएँ, पहले अपने घर को प्यार की खुशबू से भर दें। भगवान की वेदी के सामने मोमबत्तियाँ जलाने के लिए मंदिर ना जाएँ, पहले अपने दिल से पाप के अंधेरे को दूर करें। प्रार्थना में अपना सर झुकाने के लिए मंदिर ना जाएँ, पहले अपने साथी पुरुषों के सामने विनम्रता से झुकना सीखें। झुके हुए घुटनों पर प्रार्थना करने के लिए मंदिर ना जाएँ, सबसे पहले नीचे वाले व्यक्ति को उठाने के लिए नीचे झुकें। अपने पापों के लिए क्षमा मांगने के लिए क्षमा मांगने के लिए मंदिर ना जाएँ, पहले अपने हृदय से उन लोगों को क्षमा करें जिन्होंने आपके खिलाफ पाप किया है। नेक्स्ट हम आगे देखेंगे अबाउट the poem दिया हुआ है। This poem shows, shows us the path of true worship. True worship is not when the worshipper blindly perform rituals, but when the worshipper practices what God wants. Putting flowers upon the feet of God is a ritual, but the ritual would become acceptable in the eyes of God when the worshipper has filled his heart with a sweet smell of love, love for his fellow man, fellow human beings, love for all the other children of God. Unless the worshipper purifies himself first, but remove, removing the hard shadows of sin from his heart. God will not accept the ritual of placing lighted candles before him. Those who think that they are better than other people have no regards in the eyes of God. They should get rid of arrogance before they bow their heads before God. The people who have been oppressed by the rich and the powerful requires Your support, your love, your care. First give them their due, then bend before God and taste the sweetness of worship. First forgive fellow human beings for the bad deeds they have done against you. Then ask forgiveness for your sins and God will forgive you. यह कविता हमें सच्ची उपासना का मार्ग दिखाती है। सच्ची उपासना तब नहीं होती जब उपासक आंख बंद करके अनुष्ठान करता है, लेकिन जब उपासक ईश्वर की इच्छा रखता है। भगवान के चरणों में फूल चढ़ाना एक अनुष्ठान है, लेकिन अनुष्ठान भगवान की आंखों में स्वीकार्य हो जाएगा जब उपासक ने अपने दिल को प्यार की मीठी गंध से भर दिया है। अपने साथी मनुष्यों के लिए प्यार, अन्य सभी बच्चों के लिए प्यार परमेश्वर। जब तक उपासक अपने दिल में पाप की काली छाया को हटाकर पहले खुद को शुद्ध नहीं करता, तब तक भगवान उसके सामने रोशन मोमबत्तियां मोमबत्तियां रखने की रस्म को स्वीकार स्वीकार नहीं करेगा। जो लोग सोचते हैं कि वे अन्य लोगों की तुलना में बेहतर हैं, भगवान की नज़र में कोई संबंध नहीं है। ईश्वर के सामने सिर झुकाने से पहले उन्हें अहंकार से छुटकारा पाना चाहिए। जिन लोगों पर अमीरों और शक्तिशाली लोगों ने अत्याचार किया है, उन्हें आपके समर्थन, आपके प्यार, आपकी देखभाल की आवश्यकता है। पहले उन्हें उनका हक दें, फिर भगवान के सामने झुकें और पूजा की मिठास का स्वाद लें। अपने द्वारा किए गए बुरे कर्मों के लिए पहले साथी मनुष्यों को रक्षा करें, फिर अपने पापों के लिए क्षमा मांगें और भगवान आपको क्षमा करेंगे।
साथ ही मनुष्यों को क्षमा करें।
I hope भावार्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।